Hello friends, welcome to Pabbly Connect. आज का हमारा टॉपिक है get Webflow form submission to Google sheet. तो दोस्तों, इस प्रोसेस में हम चाहते हैं कि जब भी कोई न्यू फॉर्म सबमिट हो या रेस्पॉन्स हमको रिसीव्ड हो Webflow में, उसका जो डेटा है वो ऑटोमेटिकली जाके हमारी गूगल शीट में हो जाए रिकॉर्ड। तो आप इस प्रोसेस को कर सकते हैं ऑटोमेट Pabbly Connect की मदद से। आइए जानते हैं ये प्रोसेस कैसे वर्क करता है। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ट्रिगर में लिया है Webflow और एक्शन में लिया है गूगल शीट। तो जब भी कोई न्यू फॉर्म रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा हमारे Webflow में, उसका डेटा ऑटोमेटिकली जाके रिकॉर्ड हो जाएगा हमारी गूगल शीट में। तो आप भी इस प्रोसेस पे काम कर सकते हैं और इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly की ऑफिशियल वेबसाइट और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके pabbly dot com. अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट बना सकते हैं केवल दो मिनट में। मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे क्योंकि मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ। और उसके बाद हम जाएंगे ये वाले डायलॉग बॉक्स में Pabbly Connect वाले में और क्लिक करेंगे एक्सेस now. अब दोस्तों आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे और यहाँ पे आपको जाना है क्रिएट वर्कफ्लो वाली बटन पे। अब ये वर्कफ्लो हमसे पूछ रहा है कि हम इस वर्कफ्लो को कोई नाम दें, तो लेट से मैं इसको नाम देना चाहता हूँ get all Webflow form submission to Google Sheets. अब यही है दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव है आज का, और आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं सिचुएशन के हिसाब से। तो मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट पे और उसके बाद आप आ जाएंगे ये वाले पेज पे। अब यहाँ पे आप दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स देखेंगे, ट्रिगर और एक्शन। तो ट्रिगर बोलता है when this happens, इसका मतलब होता है जब ऐसा हो, तो एक्शन बोलता है do this, तो ऐसा कर दो। तो दोस्तों बेसिकली पूरा Automation ट्रिगर और एक्शन पे वर्क करता है। तो आइए हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन हम यहाँ पे चूज़ कर लेंगे जो है Webflow, और ट्रिगर इवेंट में हम चूज़ करेंगे न्यू फॉर्म सबमिशन इंस्टेंटली और फिर हम क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे। यहाँ पे हमको ऐड न्यू कनेक्शन करना है और आपसे ये पूछेगा एपीआई टोकन, तो हम यहाँ पे एपीआई टोकन को एंटर कर देंगे। इसके लिए आपको यहाँ पे डिटेल्स पढ़ लेना है। Go to your project settings, integration, API access and click the generate API token button to obtain an API token. ठीक है, तो हम ये स्टेप्स फॉलो करके हमारे Webflow अकाउंट में जाएंगे। ये मेरा Webflow अकाउंट है। उसके बाद हमको जाना है सेटिंग्स पे और सेटिंग्स पे जाने के बाद हम जाएंगे इंटीग्रेशंस पे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे एपीआई एक्सेस करके हमको शो हो रहा है, उस पर आप जनरेट न्यू एपीआई पे जाएं और एपीआई की को कर लें यहाँ से कॉपी। उसके बाद आप वापस Pabbly Connect में आ जाएंगे और यहाँ पे वो एपीआई की को कर देंगे इंसर्ट। अब इंसर्ट करने से पहले आप ये भी पढ़ें, enter your API token along with bearer prefix example bearer. तो पहले आप यहाँ पे इसमें टाइप कर दें बेयरर और स्पेस दे के आप इसको यहाँ पे एपीआई की को कर दें पेस्ट। फिर आप क्लिक करें सेव वाली बटन पे और दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो Webflow का जो हमारा इंटीग्रेशन है वो Pabbly Connect से सक्सेसफुली हो गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक साइट है जिसका नाम है टेक्नो इंस्टीट्यूशन। अब यहाँ पे और कोई सी साइट हमको इसलिए शो नहीं हो रही क्योंकि हमारे सिस्टम ने जो एपीआई की हमने जिस साइट की जनरेट करी है वही एपीआई की हमने यहाँ पे कनेक्ट करा है, इसलिए हमको टेक्नो इंस्टीट्यूशन ही शो हो रहा है। ये वो पर्टिकुलर साइट है, आप देख सकते हैं।
अब मैं क्लिक करूँगा save and send test request वाली बटन पे। अब दोस्तों यहाँ पे हमको शो हो रहा है वेटिंग फॉर रेस्पॉन्स। तो बेसिकली हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है। यहाँ पे नोट लिखा है once you have clicked over the save and send test request button then do a test submission record in that application in order to capture the response you है। तो हमको टेस्ट सबमिशन करना है और मैं आपको ले चलता हूँ एक फॉर्म पे जो मैंने क्रिएट करा ये वो पर्टिकुलर फॉर्म है। अब हम इसको करेंगे फिल, ये एक कॉन्टैक्ट फॉर्म है, इसको हम करेंगे फिल। अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं इसको नाम देना चाहता हूँ डेमो यूज़र। ईमेल एड्रेस हम इसका देंगे demo user at the rate pabblydudes dot com. Phone number हम दे देंगे let's say nine one, okay. Gender हमें हम टाइप कर देंगे मेल और क्लिक कर देंगे सबमिट वाली बटन पे। Thank you, your submission has been received. तो बेसिकली हमारा फॉर्म सबमिट हो चुका है और हम देखते हैं Pabbly Connect में हमको रेस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है या नहीं। आप देख सकते हैं हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है जिसमें हमको नेम, उस फॉर्म का नेम मिल गया, ईमेल फॉर्म, हमको फ़ोन नंबर रिसीव्ड हो गया है, जेंडर रिसीव्ड हो गया है, नेम रिसीव्ड हो गया और ईमेल आईडी भी रिसीव्ड हो चुका। अब दोस्तों हमारी नेक्स्ट एक्शन स्टेप में हम सिलेक्ट करेंगे गूगल शीट, Google Sheets और उसके बाद एक्शन इवेंट में हम चूज़ करेंगे ऐड न्यू रो। अब दोस्तों हमने यहाँ पे एक्शन में गूगल शीट इसलिए चूज़ करा है क्योंकि हम चाहते हैं कि जो फॉर्म रेस्पॉन्स हमको यहाँ पे रिसीव्ड हुआ है ये फॉर्म रेस्पॉन्स हो जाए हमारी गूगल शीट में रिकॉर्ड। तो मेरी गूगल शीट है ये Webflow फॉर्म रेस्पॉन्स करके ये गूगल शीट है और मैं चाहता हूँ यहाँ पे जो फॉर्म की डिटेल्स हैं वो यहाँ पे हो जाए रिकॉर्ड, इसलिए हमने यहाँ पे गूगल शीट को लिया है एक्शन में। अब हम क्लिक करेंगे कनेक्ट पे और मैं जाऊँगा ऐड न्यू कनेक्शन पे। ये डायलॉग बॉक्स आपसे पूछ रहा है कनेक्ट गूगल शीट अकाउंट। तो बेसिकली हमको हमारा गूगल शीट अकाउंट को कनेक्ट करना है Pabbly Connect के साथ, इसलिए हम जाएंगे ऐड न्यू कनेक्शन पे और क्लिक करेंगे साइन इन विद गूगल। अब हम यहाँ पे वो पर्टिकुलर अकाउंट सिलेक्ट कर लेंगे जिसमें हमारा गूगल शीट का एक्सेस है और क्लिक करेंगे अलाउ वाली बटन पे। जी हाँ दोस्तों, हमारा ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया। इसका मतलब ये कि हमारा गूगल शीट अकाउंट जो है वो Pabbly Connect से सक्सेसफुल कनेक्ट हो चुका है। ओके, तो हमको यहाँ पे सिलेक्ट स्प्रेडशीट कर लेना है पहले। तो हमारी स्प्रेडशीट है webflow form response. Okay, select sheet में शीट वन रहने देंगे क्योंकि हमारे यहाँ स्प्रेडशीट में एक ही शीट है। और फुल नेम में हम अब यहाँ पे मैपिंग का इस्तेमाल करेंगे। बेसिकली ये जो फील्ड्स हैं इसमें हम मैप करेंगे डेटा। तो आइए मैं बताता हूँ मैपिंग कैसे होती है। ये आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जैसे फॉर फॉर एग्जांपल मैंने इसका फुल नेम मैप कर दिया, ये मैंने मैपिंग कर दी। अब जब भी कोई फॉर्म रिस्पॉन्स आएगा वो डायनेमिक रिस्पॉन्स देगा हमको जब भी वर्कफ्लो रन करेगा। अब अगर मैं फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे फ़ोन नंबर ये मैंने मैन्युअली टाइप कर दिया ये फ़ोन नंबर, तो हमेशा यही फ़ोन नंबर हमारे रेस्पॉन्स में शो होगा और वो रिकॉर्ड होगा गूगल शीट में, क्योंकि हम मैन्युअली टाइप कर रहे हैं। अगर मैं मैपिंग का इस्तेमाल करता हूँ तो हमको डायनेमिक रिस्पॉन्स मिलेगा, इसलिए मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अब फुल नेम तो हमने मैप कर दिया, ईमेल आईडी भी हम मैप कर देंगे।
ये वो पर्टिकुलर ईमेल आईडी हमने मैप कर दी है। फ़ोन नंबर हम मैप कर देंगे जो कि ये है, और जेंडर भी हम मैप कर देंगे, ये हमने जेंडर मैप कर दिया। उसके बाद आप क्लिक करें save and send test request वाली बटन पे, और दोस्तों आप देख सकते हैं हमको एक रेस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है जिसमें हमको ये पॉजिटिव रेस्पॉन्स शो हो रहा है। अब हम चेक करेंगे हमारी गूगल शीट को, देखेंगे कि ये जो रेस्पॉन्स हमको रिसीव्ड हुआ है ये अपडेट हुआ है गूगल शीट में या नहीं एज अ न्यू रो। तो आप देख सकते हैं कि मेरे को ये डेमो यूज़र, उसकी ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और मेल, उसका जो जेंडर है वो हमको यहाँ पे रिकॉर्ड हो गया है। तो बेसिकली हमारा जो हमने Automation बनाया है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अब आपको कुछ नहीं करना है, आपने ये वर्कफ्लो बना लिया है, ये बैकग्राउंड में अपना काम करता रहेगा। अब मैं आपको एक टेस्ट सबमिशन करके बताऊंगा रियल टाइम में कि अब दूसरा फॉर्म अगर कभी भी सबमिट होता है तो वो कैसे वर्क करेगा। तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी इस फॉर्म पे। मैं इसको न्यू फॉर्म को फिर से ओपन करूँगा और यहाँ पे मैं इस बार डालूँगा डमी यूज़र, ईमेल एड्रेस में डाल दूँगा dummy at the rate Pabbly tutes dot com, phone number मैं डाल दूंगा, ये उसका फ़ोन नंबर है, और जेंडर इस बार हम सिलेक्ट करते हैं फीमेल। उसके बाद हमको क्लिक कर देना है सबमिट पे। अब हम चेक करेंगे हमारी गूगल शीट में कि ये रिस्पॉन्स हमको रिसीव हुआ है नहीं। तो आप देख सकते हैं dummy user, email address, mobile number of female, उसका जेंडर है, ये हमको हमारी गूगल शीट में हो गया है रिकॉर्ड। तो बेसिकली आप भी इस Automation पे काम कर सकते हैं, ये बहुत ईजी Automation है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की ज़रूरत नहीं है। तो मैं समराइज़ करता हूँ कि हमने इस वर्कफ्लो में क्या करा है। हमने ट्रिगर में लिया है Webflow, और ट्रिगर इवेंट में हमने लिया है न्यू फॉर्म सबमिशन इंस्टेंटली, और एक्शन में हमने लिया है एक्शन एप्लीकेशन में गूगल शीट, और एक्शन इवेंट में हमने लिया है ऐड न्यू रो। तो बेसिकली ये पूरा Automation इन दो स्टेप पे काम करता है। अब आपको इस वर्कफ्लो में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और इस Automation का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा।
यही नहीं दोस्तों, आप और भी इंटीग्रेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.